असलाम लेकुम वेलकम तो माई चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करी बहुत ही मज़ेदार जी बटर स्क्वाच आइस्ट्रिंग की रेसीपी जिसको घर में बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम इंग्रिडेंट से साथ यह आइस्ट्रिंग बहुत पसंद आती है तो आयो मैं बटर स्क्वाच बना लेती हैं तो यह फ्रेंट सब्सक्वाच बनाने के लिए मुझे क्या क्या चीज़त चाहिए होगी तो यह देखें बटर स्क्वाच बनाने के लिए है मैंने वन कप शूगर और यह हाफ कप ले लिए है मैंने आलमंड जनकैशू बादाम और अगर आपके पास यह ना हो तो आप कोई भी प्लेट ये में घी या बटर लगाकर ग्रीज के इसको रगते और देखें पैं में मैंने शुगर डाल दी है अब इसको मल्ट करना है तो इसको स्पून लेकर चलाते रहना है और चुले की फ्रेम को स्लो रखना है अगर थोड़ा अब हाई रेखेंगे तो शुगर जैनल स्टार्ट हो जेगी उससे अच्छे से मेंट रही होगी तो तो शुगर का कलर जो है चीज होना स्टार्ट हो गया है तो थोड़ी-थोड़ी सी मेंट भी हो रहे अब इसको ब्लाव मैंने करना है जिब तक इसका ब्राउन कलर ना स्पून आपने साथ साथ चलाते रहना है अच्छे से मेल्ड हो चुकी है इसको बस चार से पांच मिट और पका लूँगी मैं तो यह देखें शुबर का तारे माल जाहा बिल्कुल रेडी हो चुका है अब इसमें एट कर दूँगी नट्स जो मैंने काट कर रखे हों और सास इसमें में बटर भी शामल कर दूँगी और इसको चार से पांच मिन्ट तक केली इसको फिर ऐसे पका लेना है तो तो देखें विए वेक्षाल पकेता है कि अब चुले की फ्रेम को मैं डू मेंट बाद आफ पर दूँगी और इसको डाल कर रहते हैं अपने वह चीज़ पहले से रेडी करते हैं तो मैंने बटर पेपर पहले से रेडी करके ड़ती हैं क्योंकिआब यह तो बिटर पर प अजाता है तो यह हुरा जम जाता है इसको बटल करांगी कि दूम गरम ही और दाल कि कि देखें इसको कि बटल प्रॉपर फुर्पर डाल दिया है अर्य को इसको थासा सम्ट बर से क्रेस कर दोटाए इसकी की बचल्स को इकल कर दिए है मैंने और इसको मैं जमने के लिए लग देती हूं तो यह देखें इसको आदा घंटा हो चुका है यह अच्छे से ठंदा हो गया है अब यह देखें बज़ा पेपर जगा कि इतना असानी से हाट इस पेपर से यह जाता हाट बनी हाता हो बहुत इसलिए तूट जाता है आप बटर स्पाश को बनाकर रख लिए बहुत सी चीजों में इसका स्कुमान किया जाता है आइस क्रीब में किसी भी मिटे भी आप शामन करें इसका टेस्ट जो है बहुत पी अच्छा आता है तो यह देखें बटर पिसुक्त में डाल देती हूं कि कोई भी पर चीज़ ने मैंने यह बेला ले लिया है इससे मेंद को हर कर दी वको सि तो इसके जो है बहुत लिभासानी जल्दी से टूट जाते हैं हम उसको मैंने मोट Kenneth McCrard की पीसना है जूर कि ने समया करूं तो इसको वाए पीस जो है चोटे जो जोटे बहुत अच्छी से लगता है नहीं से यह देंक आता है। प्लास्टिक की यह शीशे की जार में डल के रखनें यह काफी टाइम तक चल जाता है बिल्कुल भी खराब नहीं होता है बटर स्वाश पब में जिस जार में डालना है ख्याल रहें कि इसमें बिल्कुल पानी बनारा बिल्कुल भी नहीं हो स्पॉची से ड्राइ होना चाहिए तो यह देखें फ्रेंट बुटर स्वाश जो है बिल्कुल तयार है अब मैं इसके लिए आइस्क्रीम बना ले दी अच्छा से बार ठंडा हो जाए तो अब यह 500 गुरा में ले लिए विपिंग क्रीम इसको मैं अच्छे से विप्ट कर लूँगी विपिंग क्रीम जो है अच्छे से ठंडे होने चाहिए बस यह ख्याल लगना चाहिए किसमें जो है आइस नहीं होने चाहिए नहीं तो पर पर देखें 5 मिट हो गए है मुझे क्रीम को विप्ट करते हुए अब इससे मैं शामीर कर दूँ ही कंडेंस मिल्क में लिए हैंवर डाल के कड़ेंस क्रीम का टेस्ट जो है बहुत है अच्छा आता है तो इस मैं नहीं टाल तो इसको में दोबारा से इसको विप्ट कर लू तो अपर भुणापा करेंगे, डोड़ी ही घ्ल नाका看看 में टोड़ा icon do it also यॉरी जोड़ानाई दो रावаг इसके राव यॉरी मिक्स कर दिया है, आहई कि पूल 2 onion को कर जाए 2 तीस्पोन अढ़र सेंस और इस लिभ्रेक लेयों ने था राम उन्हान को मख़रा है तो देखें कुम अच्छे से भूल चुकी है अजार प्लास्टिक फॉलस मज़िए आखा तो अच्छे विंस से अच्छे बहुत एच्छ से था करने और इस चुक्त सब եा करते हैं तकरिबन 3-4 ग्हेंटे के लिए और इसको दुबारा से मैंने विट करना होगा तक देखे, चार मिन्टे बाद मैंने आइस क्रीम बुज़ा है ये फ्रीजर से निकाल लिया है तो इसको दुबारा से किसी भी स्मूल से मिश्ख कर लें ये मैं एंड ब्लेंडर से स्वेश्चे से दुबारा से मिक्स कर लेती हूँ इस तेट रहाने साइस्केम बहुत इच्छी बनती है उसमें जो है आज स्क्रिस्ट्न बिल्कुल भी नहीं बनते हैं कि कि तो अज़ा आयस पर मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है पोट अच्छे से संफ्ट होगी है अब ये एक बॉक्स के लिए है डिस्टर्मीन आई्स्रीम को बनाना है तो इते हैं बॉक्स में सबसे फ़एरे लेयर जो है मैंने आई स्कुम के लगा दी है और यह देखें जो मैंने बडर स्काच बनाते रखा था इस सारा डाल दूंगी और फ़र दूबहरा से इस तोपर मैं आइस्रीम लगा दूंगी इसी तरीके सी ती चार लेयर जो है आइस्रीम के इसे ही लगा देरी है तो देखें पूरा अच्छे स्क्रीम लगा दी है अब दोबारा स्क्रीबर में बटर स्क्रीम लगा दूंगे दो दोबार स्क्रीम लगां दुपाई कोो में बटर स्क्रीम लगां खाया, ञाल दीत Colin बटर स्क्रीम लगां नच्छे स्क्रीबर में लगाइं जब दूंगी है अज रहिस कि अरताा स्क्रीम लगाा दी में तो देखें तीन चार लेज़ जो है मैंने ऐसे एस्क्रीम के लगा दी है प्लास्प में जो है बटर स्कॉाच में सारा इसके उपर लगा दूँगी अच्छे से जितने आपको पसंद आप उसे साफ से डालने तो यह देखें भी बिल्कुल रेडी हो चुकी है इसको मैं अच् साथ से आठ घंटे के लिए फ्रीजर में रख देती हूं ताकि अच्छे से आइस्क्रीम जो है जम जाए तो यह देखें साथ से आठ घंटे हो चुके है आइस्क्रीम को फ्रीजर में रखे वे और यह बहुत अच्छे से जम चुकी है तो देखें स्कूप से इसको निकाल बहुत अच्छी साइस्रीम जो है सोट करनी है यह नहीं कि इसको निकालना है बहुत मिश्किल होचे बहुत इजली इस पूर से निकालाती है तो यह देखिए सुपर में आपको ट्रेट में डावके दिखाती हूँ इस में आइस क्रीस्ट्रल बेल भी नहीं बने है कि बेलकुल बाजार से जैसी आएस्रीम त्यार हुई है तो फ्रेट में एक बतर शुपर दाला दी है तो यह देखिए करीब से दिखाती हूँ देखिए अच्छी आइस क्रीम लग रही है है यह बहुत ही मज़ेदारी आइस्क्रीम बनी थी तो आई देखें इसके पर फोरस मैंने बटर स्वाच भी इसके पर डाल दी है तो यह देखें आपको मैं करीब से दिखाती हूँ देखें बेल्कुल भी इसमें आइस किस्ट्रल बिल्कुल भी नहीं बने है तो फ्रेंड्स कैसी अचाशी लगी आपको मेरी आज़ की रसिपी उमीद है ऑफ को मेरी आज़ की रसिपी ज़रूर पसंद आई फोगी तो एकर आपको डीफेंडिए लगी यह चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अल्ला एक अअ